दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग A.G. Gardiner के एक ऐसे को डिस्कस करेंगे on the rule of the road. दोस्तों, कोई तो वजह है जो A.G. Gardiner के ऐसे को आपके सिलेबस में शामिल किया गया है। ये on the rule of the road, अगर आपको ऐसा लगता है कि सड़क के नियमों को बताया जाएगा इस ऐसे के अंदर, तो ऐसा कुछ नहीं है। इसके अंदर आपको लिबर्टी के बारे में बताया जाएगा, यानी आजादी के बारे में। बड़ा कमाल का ऐसे है, इसको शुरू करते हैं, बहुत ही ध्यान से सुनना। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
The rule of the road. तो ऐसे की शुरुआत होती है एक मजबूत तंदुरुस्त उम्र दराज लेडी से, मतलब एक ओल्ड महिला है जो अच्छी खासी है बॉडी में, बास्केट हाथ में लिए रास्ते पर चल रही थी, लेकिन शायद उसे ट्रैफिक रूल्स के बारे में इतना मालूम नहीं था। तो उस लेडी ने अपने और बाकियों के लिए एक परेशानी खड़ी कर दी। रास्ते के बीचों बीच चल रही थी, हाईवे के बीचों बीच, फुटपाथ पे नहीं चल रही थी। हालांकि किसी ने उसे बोला भी कि माताजी आप फुटपाथ पर चलिए, वो आपकी जगह है चलने के लिए, लेकिन बुढ़िया बड़ी नकचढ़ी थी, वो बोली जो मुझे अच्छा लगेगा, जहाँ मुझे अच्छा लगेगा मैं तो वहाँ जाऊँगी, कौन रोक लेगा मुझे। अरे भाई हम आज़ाद हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं, जहाँ चाहे वहाँ चल सकते हैं, गुलाम तो नहीं है। लेकिन गार्डनर बोलते हैं कि उस बेचारी को कौन समझाए कि आज़ादी अगर उसे सड़क पर बीचों बीच चलने की है, मतलब उसकी आज़ादी अगर उसे सड़क पर, मतलब मेन रोड पर बीचों बीच चलने का अधिकार देती है, तो वही आज़ादी एक कैब ड्राइवर को फुटपाथ पर गाड़ी चलाने का अधिकार भी देती है। आज़ादी पूरी दुनिया में, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा आज़ादी पूरी दुनिया में तबाही ला सकती है। हर कोई एक दूसरे का रास्ता रोकेगा और कोई कहीं नहीं जा पाएगा। तो खतरा है, इस पूरी दुनिया को एक आज़ादी का नशा सा छा गया है, ये खतरा है। तो इस ऐसे की बड़ी इंपॉर्टेंस है ये जानने के लिए कि सड़क पर चलने वालों के लिए रूल्स क्या बने हुए हैं, हमें पता होने चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि हर किसी की आज़ादी सुरक्षित रहे, साथ में हमारी भी रहे, तो हमें हर किसी की आज़ादी की एक रेंज बांधनी पड़ेगी। अगर एक ट्रैफिक पुलिस वाला मान लो सड़क के बीचों बीच आकर एक हाथ दिखाकर अगर आपकी गाड़ी रोक दे ताकि बाकी गाड़ियां निकल सके, तो आप इसको अगर एक तानाशाही समझते हो तो भाई साहब आप गलत हो। इसको तानाशाही मत समझो, बल्कि ये एक आज़ादी है। हो सकता है आप एक अच्छे लेवल के ऑफिसर हो, आपको जल्दी है ऑफिस जाने की, उसी टाइम उसने सामने आकर आपकी कार रोक दी ताकि बाकी गाड़ियां निकल पाए। आपको ये बात अच्छी ना लगे, हो सकता है आपको लगेगा एक आज़ाद मुल्क में आपके राइट्स को दबाया जा रहा है। ये पब्लिक हाईवे आपका ही तो है, आप एक टैक्स पेयर हो, ऑनरेबल टैक्स पेयर हो, आप टैक्स पे करते हो, आप जैसे चाहे वैसे अपनी पब्लिक प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हो। और ये आदमी मुझे हाथ दिखाकर रोकने वाला कौन होता है? लेकिन अगर आप एक ऐसे आदमी हो जो दिमाग लगाकर सोचता है, तो आप ज़रूर ये सोचोगे कि अगर ये पुलिस वाला यहाँ पर ऐसा नहीं करेगा तो रास्ता जाम हो जाएगा, ट्रैफिक जाम हो जाएगा, और उस चौराहे पर जब ट्रैफिक जाम हो जाएगा तो शायद मुझे ज़्यादा परेशानी होगी। आपने खुद गवर्नमेंट के साथ में, सरकार के साथ में एक समझौता किया है कि हमारी कुछ लिबर्टी पर आप कंट्रोल कर लो, ताकि हम अपनी लिबर्टी को रियलिटी में एंजॉय कर सकें। याद रखना, आज़ादी कभी भी कोई पर्सनल अफेयर नहीं होती दोस्तों, बल्कि एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होती है। होने को तो मैं इतना आज़ाद हूँ कि रात को सोने के टाइम पर जो कपड़े पहनते हैं ना, ड्रेसिंग गाउन बोलते हैं जिसको, वो पहनकर हाईवे पर बीचों बीच चला जाऊँ लंबे बाल रख के। इतनी आज़ादी है मुझे, और कौन मुझे रोक लेगा उस टाइम पर? और आपके पास भी आज़ादी है कि आप मुझे देखकर हंसो। मुझे ये भी आज़ादी है कि मैं आपको इग्नोर कर दूँ, आप पे ध्यान ना दूँ। मुझे आज़ादी है कि मैं अपने बालों को गोल्डन कलर करवा लूँ, कौन रोक लेगा, जो कि अलाउड नहीं है। ओवर कोट के नीचे सैंडल पहनूँ और रात के दो बजे सोकर सुबह के ढाई बजे उठ जाऊँ, कौन मेरा क्या कर लेगा? मुझे किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं है ये सब करने के लिए। मेरी इच्छा है कि मैं एला विलर को पसंद करूँ या विलियम वर्ड्सवर्थ को। कुल मिलाकर ये दुनिया हमारा किंगडम है और हम यहाँ के राजा हैं। चाहे जैसे रह सकते हैं, चाहे खुद को बेवकूफ़ दिखाएं या समझदार दिखाएं, कड़क होके बात करें या सॉफ्ट होके बात करें। कोई राजा तो रूल कर नहीं रहा और ना ही हम उनके गुलाम हैं। हम जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं, हम आज़ाद हैं, चाहे जैसे होकर रहे। लेकिन लेकिन ये सब पता होने के बावजूद भी हम ऐसा क्यों नहीं करते? क्योंकि हम जानते हैं कि हमारी आज़ादी जुड़ी हुई है दूसरों की आज़ादी से। मुझे बाजा बजाने का बड़ा शौक़ है, तो रात के तीन बजे तक अगर मैं अपने कमरे में बैठकर बाजा बजाऊं, मेरे मज़े के लिए अगर मैं बाजा बजाऊं, तो ये काम मुझे जाकर माउंट एवरेस्ट जैसे किसी पहाड़ पर करना चाहिए। तो हो सकता है मुझे सुकून मिले, लेकिन अगर रात के तीन बजे अपने घर में बैठकर अगर मैं बाजा बजाऊं तो घर वालों की आज़ादी के साथ खिलवाड़ करना होगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मेरी लिबर्टी उनकी लिबर्टी के साथ में दखल अंदाजी कर रही है ना, उनको तो शांति से सोने का अधिकार है, लेकिन पता नहीं क्यों हम अपने बारे में सोचते हुए इस बात को भूल जाते हैं कि दूसरों की लिबर्टी भी मायने रखती है। तो खुद को ज़रूरत से ज़्यादा आज़ाद बताकर हम ये साबित करते हैं कि हम सच में सिविलाइज्ड हैं या अभी भी हम में जंगलीपना भरा हुआ है। क्योंकि हम लोगों को पता होना चाहिए कि लोगों के होने से ही हम हैं, उनके होने से ही हम सर्वाइव कर रहे हैं दुनिया में। चाहे लोगों से हम रिश्ते मीठे रखें या तीखे, ये हम पर डिपेंड करता है। जैसा कि यहाँ पर राइटर एक किस्सा बताते हुए कहते हैं कि एक गांव का रेलवे स्टेशन था, वहाँ पर एक ट्रेन चल रही थी, तो उस ट्रेन में जाकर मैं बैठ गया, उस ट्रेन में चढ़ गया। पढ़ने के लिए मैंने एक किताब ले ली। किताब भी ऐसी थी, ब्लू बुक थी वो किताब, ठीक है। ब्लू बुक कोई ऐसी किताब नहीं है जिसे कोई मज़े के लिए पढ़ता है। यहाँ पर वो बोलते हैं कि अगर मज़े के लिए पढ़ना होता तो मैं ट्रिस्ट्रम शैंडी या फिर ट्रेजर आइलैंड जैसी फिक्शनल किताबें लेता, लेकिन ये किताब मज़े के लिए कोई नहीं पढ़ता।
और मज़े के लिए जिस चीज़ को नहीं पढ़ा जाता तो उसे बड़ी शांति की ज़रूरत पड़ती है। मतलब शांति से पढ़ना पड़ता है उसको, आसपास शांति होनी चाहिए ताकि आप कंसंट्रेट कर सको। और उस ट्रेन की जर्नी के दौरान मुझे वो शांति नहीं मिली, यहाँ पर राइटर बोलते हैं। आगे वाले स्टेशन पर दो तीन आदमी चढ़ गए अगले स्टेशन पर। उनमें से एक आदमी पूरे रास्ते कचर कचर ज़ोर ज़ोर से गला फाड़ फाड़ कर अपनी बातें सुना रहा था दूसरे बैठे दो आदमियों को। उसकी आवाज़ किसी आंधी की तरह थी और उस आंधी में मैं अपनी किताब में लिखी लाइनों के एक एक वर्ड को समझने की कोशिश कर रहा था। ऐसे लग रहा था जैसे मैं अपनी किताबों में लिखे वर्ड्स के साथ में जंग लड़ रहा हूँ। आखिर परेशान होकर मैंने अपनी ब्लू बुक बंद कर दी और खिड़की के बाहर देखने लगा। उस आदमी की आवाज़ अभी तक मेरे कानों में पड़ रही थी। वो फ्रेंच लोगों को क्या करना चाहिए, जर्मन्स की गलती थी, ऐसी ऐसी बातें वो कर रहा था। अब ये सारी चीज़ें ट्रेन में बैठे हर एक आदमी ने न जाने कितनी ही बार सुनी थी। हॉट टॉपिक थी उस टाइम का ये, ठीक है। अब मुझे उसकी डिस्टर्बेंस से फील होकर अगर मैं उसको बोल देता, डिस्टर्बेंस से परेशान होकर अगर मैं उसको बोल देता कि भाई साहब थोड़ा धीरे, तो मुझे विश्वास है कि वो मुझे ऐसे देखता जैसे न जाने कौन सा क्राइम कर दिया मैंने। उसे खुद ये रियलाइज़ नहीं हुआ कि जो लोग उसके पास में बैठे उसकी बातें सुन रहे हैं, ना चाह कर भी उसकी बातें सुन रहे हैं, उनके पास बेहतर करने के लिए और भी बहुत कुछ है। मुझे विश्वास है कि जब उसने ट्रेन का डब्बा छोड़ा होगा, जब वो उतर कर गया होगा, नीचे उतरा होगा, सबने उसे thank you बोला होगा कि उसने उनकी जर्नी को यादगार बना दिया अपनी बातों से। हालाँकि उसकी बातों से लग रहा था वो दिल का बुरा आदमी नहीं, दिल का बहुत अच्छा आदमी है, लेकिन बुरी बात यह थी कि वो सोशल नहीं था। सोशल होने का एक भी गुण उसके पास में नहीं था कि लोग परेशान हो रहे हैं उसकी बातों से, उसे चुप हो जाना चाहिए। जैसा सड़क पर हॉर्न बजाने वाले ट्रक ड्राइवर नहीं सोचते ना कि दूसरों को कितनी परेशानी होती होगी अगर उनके कान के बाद में तुम पी पी बजाते हुए जाते हो। और सबसे खतरनाक तो वो लोग होते हैं जिनको नया नया ग्रामोफोन या स्पीकर मिलता है, उसे बजा बजा कर पूरे मोहल्ले को सुनाते हैं, देखो हमने क्या खरीदा है। अब चाहे आप उस ग्रामोफोन में या स्पीकर में कोई ऐसा गाना बजा रहे हो जो पेट्रियोटिक हो, जैसे मेरे देश की धरती, ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पड़ोसी को भी आपके देश की धरती पसंद आए, मतलब ये गाना पसंद आए। दोस्त, आप उसकी लिबर्टी के साथ में खिलवाड़ कर रहे हो। जो लोग यहाँ पर A.G. Gardiner बोलते हैं कि जो लोग रोड के रूल्स को फॉलो करने वाले होते हैं ना, उनको ध्यान से ऑब्जर्व करो, आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो इंसान सिविलाइज्ड है या अनसिविलाइज्ड। मुझे उम्मीद है कि ये जो ऐसे है इसके ख़त्म होने के बाद में जब मेरा दोस्त, यहाँ पर A.G. Gardiner बोलते हैं, जब मेरा दोस्त वो ट्रेन के डब्बे में बैठा दोस्त इस ऐसे को पढ़ेगा तो दोबारा वो वो गलती नहीं करेगा जो उसने की। मुझे अगर वो दोबारा मिला तो ब्लू बुक पढ़ने देगा और अपनी बातों पर, अपने मुंह पर थोड़ी लगाम लगाएगा। उम्मीद करता हूँ इस ऐसे से आपको कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिलेगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये ऐसे समझ में आया होगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।